नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है कि जब 1971 में इंद्रा गांधी इंडिया की प्राइम मिनिस्टर और फाइन्स मिनिस्टर थी, तब अगर कोई आदमी 10 लाख रुपय कमाता था, तब वो आदमी उस 10 लाख रुपय में से सिर्फ 66,200 रुपीज अपने घर ले दा सकता थ और क्या हुआ जब मसुहूर रेसलर अंडर्टेकर ने अक्छाय कुमार को रेसलिंग के लिए चैलेंज किया, ऐसे ही कुछ कमाल के फैक्ट्स आज आप इस वीडियो में जानने वाले हो, दोस्तों क्या आपको पता है कि इस्टर्ण नॉर्थ अमेरिका में एक बहुत ही खतरनाक प्लान्ट पाया जाता है जिसका नाम है वाइट बेन बैरी और ये आख जैसे कुछ इस्ट्रक्चर्स अपने उपर उगा लेता है जिसकी वजह से इसको डॉल्स आई भी कहा जाता है वैसे इससे बर्ड्स को तो कोई खतरा नहीं होता है लेकिन इसका पॉईजन इंसानों के दिल की धरकन को स्लो कर सकता है जिससे इंसान की मौत भी हो सकती है फैक्ट नमबर नाइन गाईज पुराने वाले बीस के नूट पर आप ये जो जगह देख पाते हो ना हाँ ये वो पता है कहां की है दोस्तो एक्चुली ये जगह माउंट हैरियट नैसनल पार्क की है जो अंदमान और निकोबार आइलेंड पर है फैक्ट नमबर ए जाता है क्योंकि जब एरोपलेन लैंड करता है तब काफी सारा रबर रनवे पर घीस जाता है फैक्ट नमबर सेवेन दोस्तो आजकल हम ना जाने कितने सारे पोस्ट इंस्टाग्राम पर डेली अपलोड करते रहते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि इंस्टाग्राम की सबस पहली पोस्ट 17 जुलाई 2010 को केविन से स्ट्रोम ने डाली थी और वो पैर उसकी गल्फ्रेंड का था दोस्तों क्या आपको पता है कि जो फ्यूल एरोप्लेंस में डाला जाता है वो मामूली डीजल या पेट्रॉल से बिल्कुल ही अलग होता है और एरोप्लेंस के एक लीटर फ्यूल की कीमत 22,000 रुपए होती है पता नहीं गाईस कैसे कैसे लोग रहते हैं यहाँ पर जानते हो इस दुनिया का अब तक का बनाया गया सबसे बड़ा और सबसे भारी एरोप्लेंस था एंटोनोवो 225 मैंने था क्यों कहा इस पे ध्यान देना मैंने था इसलिए कहा क्योंकि पहले ये प्लेन यूक्रेन के क्वीव में रखी हुई थी और फिर रसिया और यूक्रेन का वार सुरू हो गया जिसमें एक मिसाइल इसके पास भी गिर गई और ये ऐसा हो गया आप इस प्लेन के बिफोर और आफटर के फोटोज अपने स्क्रीन पर देख सकते हो दोस्तो क्या आपको पता है कि यूएस के वैज्यानिकों ने एक ऐसी गण बनाई है जिसको उसके मालिक के सिवा और कोई चला ही नहीं सकता है मतलब अगर ये गण आपकी नहीं है तो आप इस गण को नहीं चला सकते हैं क्योंकि ये गण एक बहुत ही खास तरह के फिंगर पिंट पर चलती है तो चाहे आप कितनी भी कोशिस कर लो आप इस गण को नहीं चला सकते हैं अगर ये गण आपकी नहीं है दोस्तो क्या आपको पता है कि मसुहूर र Lily Undertaker ने एक बार अक्षय कुमार को अपने साथ wrestling करने का challenge दिया था तो पता है अक्षय कुमार ने क्या कहा तो अक्षय कुमार ने कहा कि मैं अभी अपना life insurance चेक कर के आता हूं पात तो सही है यार अंडर्टेकर से लड़ना कोई असान बात नहीं है वैसे क्या आप लड़ना चाहोगी अंडर्टेकर से मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना पता है जब 1971 में भारत की प्राइम मिनिस्टर और फाइन्स मिनिस्टर इंद्रा गांधी थी तब अगर कोई आदमी इंडिया में 10 लाख रुपए कमा रहा होता था तो वो उस 10 लाख रुपए में से सिर्फ 66,000 ही अपने घर ले जा सकता था और बाकी का सारा पैसा उसे इंकम टैक्स में देना पड़ता था क्योंकि उस समय के इंकम टैक्स रेट्स बहुत ज्यादा हाई हुआ करते थे जैसे कि अगर आप 2,000,000 रुपए या फिर उससे ज्यादा कमाते हो तो आपको 85% या फिर उससे ज्यादा तक टैक्स पे करना पर सकता था अफकॉर्स गरीब लोगों के लिए कुछ छूट भी थे जैसे कि अगर आपकी इंकम 5,000 या उससे कम है तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा अगर आप 1971 के इंकम टैक्स रेट्स देखोगे तो आपको ये पता चलेगा तो गाईस बस आज के फैक्ट्स यहीं पर समाप्त होते हैं वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक जरूर कर देना चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन को प्रेस कर देना और भी ऐसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट्ट वीडियो देख सकते हो यहाँ आ झाल झाल